Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे broccoli की टेस्टी सब्जी। broccoli हेल्दी वेजिटेबल्स में से एक होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसमें काफ़ी सारे न्यूट्रिशन होते हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। वैसे तो इसका सूप बनाया जाता है या तो फिर इसका सलाद बनाकर खाया जाता है, लेकिन इसकी सब्ज़ी भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए broccoli की सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पर 250 ग्राम broccoli लिया है और broccoli को धोकर कट कर लिया है। अब हमने एक कढ़ाई में थोड़ा ऑयल गरम कर लिया है और इसमें अब हम broccoli डाल देते हैं और broccoli को पाँच से छः मिनट तक फ्राई कर लेंगे। और अब broccoli हाफ कुक हो चुकी है तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और सेम कढ़ाई में हम थोड़ा ऑयल और डाल देंगे। और जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च, दो तेज़ पत्ते लिए हैं, थोड़ा सा दालचीनी, छः से सात काली मिर्च और थोड़ा जीरा। और अब इसे हम थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन डालेंगे। अदरक लहसुन को हमने क्रश कर लिया है, इसे थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। हमने दो बड़े साइज़ के प्याज का पेस्ट बना लिया था, उसे डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और इसी टाइम अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। तो नमक डालने से प्याज बहुत अच्छे से और बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है। और अब प्याज फ्राई हो चुकी है तो इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डाल देते हैं और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हल्दी, नमक, मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। इसे मिक्स कर देते हैं और थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। और अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे। तो यहाँ दो बड़े साइज़ के टमाटर का हमने पेस्ट बना लिया था और दो मिनट तक इसे फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें एक कटोरी मटर डालेंगे। तो आप इसमें मटर ना डालें तो भी चलेगा, मटर ऑप्शनल है, या तो फिर फ्रोज़न मटर का यूज़ भी कर सकते हैं। हमने फ्रेश मटर लिए हैं। और अब हम गैस बंद करने के बाद इसमें चार बड़े चम्मच दही डाल रहे हैं। तो दही को फेंट लिया था। दही जब भी डाले तो गैस बंद कर दे, नहीं तो दही फट जाता है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें broccoli डाल देंगे और broccoli को भी सारे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो हम इसमें दो कटोरी पानी डाल रहे हैं।
और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ढककर इसे छः से सात मिनट तक पकने देंगे। इसे पकाते हुए हमें छः सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। और लीजिए, हमारी हेल्दी टेस्टी सब्जी बनकर तैयार है। तो आई होप कि आपको आज की हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.